दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का Only Top Study चैनल पर स्वागत करता हूं। आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं GK के टॉप 27 ऐसे एमसीक्यूज जो कि सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण रहेंगे। आप लोग इस वीडियो को ध्यान से पूरा एंड तक देखिएगा। 27 में से कितने क्वेश्चंस के आंसर आप लोगों ने सही किए हैं, कमेंट बॉक्स में आप आंसर बताइएगा और अपना स्कोर बताइएगा। और ये वीडियो रात में 9 बजे only top study YouTube channel पर रेगुलर आती है, तो आप इस वीडियो को जरूर देख लिया करें। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। पहला क्वेश्चन है, महाभारत का बांग्ला में अनुवाद बंगाल के किस सुल्तान ने किया था? महाभारत का दोस्तों बांग्ला में अनुवाद किया गया था, बंगाल के किस सुल्तान ने किया था? ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, आंसर पता है कमेंट बॉक्स में बता दीजिए। राइट आंसर रहेगा नुसरत शाह ने। पहले क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर टू है, चोल राजाओं ने किस धर्म को संरक्षण प्रदान किया? चोल राजाओं ने किस धर्म को संरक्षण प्रदान किया? दूसरे क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा शैव धर्म, यानी कि B is the right answer. Question number three है, गुप्त वंश का वह राजा कौन था जिसने हुणों को भारत पर आक्रमण करने से रोका? सही आंसर रहेगा दोस्तों स्कंदगुप्त, यानी कि तीसरे क्वेश्चन का राइट आंसर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर है, गुप्त शासक के दौरान ऐसा व्यक्ति कौन था जो एक महान खगोल विज्ञानी और गणितज्ञ था? राइट आंसर रहेगा दोस्तों आर्यभट्ट, यानी कि B is the right answer. Question number five है, टंगस्टन कौन से राज्य में सर्वाधिक पाया जाता है? टंगस्टन कौन से राज्य में सर्वाधिक पाया जाता है दोस्तों? राजस्थान सही आंसर रहेगा, यानी कि B is the right answer. Gupta युग में प्रमुख व्यापारिक केंद्र था। छठे क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा कन्नौज, यानी कि C is the right answer. Question number सात है, बंगाल का कौन सा शासक हर्ष का समकालीन था? बंगाल का कौन सा शासक हर्ष का समकालीन था? सातवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा शशांक, यानी कि D is the right answer.
आठवां क्वेश्चन है, फाह्यान किसके शासनकाल में भारत आया था? फाह्यान दोस्तों किसके शासनकाल में भारत आया था? आठवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में, यानी कि B is the right answer. Question number nine है, ग्रेट बैरियर रीफ कहाँ पर स्थित है? दोस्तों ग्रेट बैरियर रीफ कहाँ पर स्थित है? सही आंसर रहेगा प्रशांत महासागर में, यानी कि A is the right answer. Question number दस है, भारत में किस प्रकार की जलवायु पाई जाती है? भारत में किस प्रकार की जलवायु पाई जाती है दोस्तों? दसवें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? सही उत्तर रहेगा उष्णकटिबंधीय मानसून जलवायु। दसवें क्वेश्चन का राइट आंसर सी हो जाएगा। ग्यारहवां क्वेश्चन है, विश्व का सबसे बड़ा दर्रा कौन सा है? विश्व का सबसे बड़ा दर्रा कौन सा है? सही आंसर रहेगा दोस्तों कराकोरम, यानी कि D is the right answer. Bharat की दूसरी सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? दूसरी सबसे ऊंची पूछा जा रहा है। सेशन अच्छा लग रहा है, लाइक करिए, शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ में। और ये जितनी भी वीडियो हम अपलोड करते हैं रात में नौ बजे हर रोज़, इसकी प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, only top study YouTube channel पर प्लेलिस्ट भी मिलेगी, हर रोज़ नई वीडियो भी मिलेगी, तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लेना। बारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा नंदा देवी, यानी कि सी करेक्ट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, किस मुस्लिम शासक के सिक्कों पर देवी लक्ष्मी की आकृति बनी है? किस मुस्लिम शासक के सिक्कों पर देवी लक्ष्मी की आकृति बनी है? सही आंसर रहेगा मोहम्मद गोरी के, यानी कि C is the right answer. Question number fourteen है, महमूद गजनवी का दरबारी इतिहासकार कौन था? महमूद गजनवी का दरबारी इतिहासकार कौन था? क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का राइट आंसर रहेगा उतबी, यानी कि A is the right answer. Question number fifteen है, पुराणों का अध्ययन करने वाला प्रथम मुसलमान कौन था? पुराणों का अध्ययन करने वाला प्रथम मुसलमान कौन था? पंद्रहवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा अल-बरूनी, यानी कि C is the right answer. Monsoon शब्द की व्युत्पत्ति हुई है।
अरबी भाषा से। सोलहवें क्वेश्चन का सही आंसर ए रहेगा। पिट्सबर्ग औद्योगिक प्रदेश किस देश में अवस्थित है? सत्रहवें क्वेश्चन का दोस्तों सही आंसर रहेगा संयुक्त राज्य अमेरिका में, यानी कि डी सही आंसर रहेगा। अट्ठारहवां क्वेश्चन है, महात्मा गांधी द्वारा भारत छोड़ो आंदोलन किस वर्ष में शुरू किया गया था? महात्मा गांधी द्वारा भारत छोड़ो आंदोलन किस वर्ष में शुरू किया गया था? 1942 में, बी राइट आंसर रहेगा। 1928 में गठित इंडिपेंडेंस फॉर इंडिया लीग के अध्यक्ष कौन थे? उन्नीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा दोस्तों बिल्कुल श्रीनिवास अयंगर। उन्नीसवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 20 है, जर्मनी को रेडियो सेवा के भाग के रूप में आज़ाद हिंद रेडियो सेवा किस वर्ष शुरू की गई, शुरू हुई थी सॉरी। बीसवें क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा 1942 में, यानी कि बी यहाँ पर सही उत्तर रहेगा। 1923 में स्वराज पार्टी का गठन किसने किया? 1923 में स्वराज पार्टी का गठन किसने किया? सही आंसर रहेगा मोतीलाल नेहरू और चितरंजन दास। इक्कीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों बी हो जाएगा। बाईसवां क्वेश्चन है, असहयोग और खिलाफत आंदोलन कब शुरू किया गया था? असहयोग और खिलाफत आंदोलन कब शुरू किया गया? बाईसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा 1920 में, यानी कि D is the right answer. तेईसवां क्वेश्चन है, रविंद्रनाथ टैगोर ने किस वजह से अपनी नाइटहुड उपाधि वापस लौटा दी थी? रविंद्रनाथ टैगोर ने किस वजह से अपनी नाइटहुड उपाधि वापस लौटा दी थी? सही आंसर रहेगा जलियांवाला बाग नरसंहार के, यानी कि C is the right answer. दोस्तों 1919 में हुई जलियांवाला बाग की घटना की जांच के लिए भारत सरकार द्वारा किस आयोग का गठन किया गया था? सही आंसर रहेगा हंटर कमेटी का, यानी कि A is the right answer.
पच्चीसवां क्वेश्चन है, निम्न में से किस युद्ध के बाद सम्राट अशोक ने बौद्ध धर्म ग्रहण किया था? पच्चीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा दोस्तों कलिंग का युद्ध, यानी कि C is the right answer. Akhil Bharatiya Muslim League की स्थापना 1906 में निम्न में से किस स्थान पर हुई थी? छब्बीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा दोस्तों ढाका में, यानी कि B is the right answer. सत्ताईसवां क्वेश्चन है, बंगाल में सामाजिक धार्मिक सुधारों में अग्रणी आत्मीय सभा की शुरुआत किसने की थी? सत्ताईसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा राजा राममोहन राय ने, यानी कि C is the right answer. अब 27 में से आप लोगों ने कितने सही किए हैं कमेंट बॉक्स में अपना स्कोर बताएगा। किस मुस्लिम शासक के सिक्कों पर देवी लक्ष्मी की आकृति बनी है, इस क्वेश्चन का भी आंसर सभी को कमेंट बॉक्स में बताना है। और प्यारे दोस्तों, अगर आप लोगों ने अभी तक Master PDF को नहीं लिया है तो Master PDF आप हमारे इस व्हाट्सएप नंबर से ले सकते हैं, या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक दिया गया होगा, लिंक पर क्लिक करके पेमेंट करके आप डायरेक्टली PDF प्राप्त कर सकते हैं। Master PDF के अंदर आपको सारे सब्जेक्ट मिलेंगे, वो भी पूरी लाइफ टाइम के लिए आप कितनी बार भी पढ़ सकते हैं। Master PDF का लिंक हर जगह मिल जाएगा आपको, हर एक वीडियो में मिल जाएगा। वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा ताकि आगे आने वाली कोई भी वीडियो मिस ना हो। Thank you so much, bye bye everyone, take care, ख्याल रखिए अपना, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।